नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में दो बड़ी खबर आपको बताने वाला हूं। पहला ये, rahulgandhi की नागरिकता और पासपोर्ट रद्द करने को लेकर के बड़ी खबर आ रही है, और दूसरा 4000 करोड़ रुपए के अवैध करोड़ों रुपए किस तरीके से इकट्ठा किया गया, कैसे ED इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट वहां पे पहुंची और पूरा जब्ती का खेला शुरू हो गया, बताते हैं। लेकिन उससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों बात करें rahulgandhi की। जब भी rahulgandhi भारत देश छोड़ करके विदेश में जाते हैं तो विदेशी धरती पे बैठ करके भारत देश के खिलाफ विष उगलना नहीं छोड़ते हैं। और इस बार rahulgandhi ने विदेशी धरती पे बैठ करके भारत देश के लोगों को अपमान किया और भारत देश की धरती को अपमान किया, और इस बार बहुत बड़ी समस्याएं rahulgandhi के लिए खड़ी हो गई है। बड़ी खबर दोस्तों ये आ रहा है कि rahulgandhi का पासपोर्ट रद्द करने को लेकर के, उनकी नागरिकता रद्द करने को लेकर के केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले ने बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे दिया। दोस्तों, रामदास अठावले ने जो ये स्टेटमेंट दिया rahulgandhi के पासपोर्ट रद्द और नागरिकता रद्द करने को लेकर के, अब इस पे एक्शन हो सकता है। बड़ी खबर क्या आ रही है कि रामदास अठावले ने क्या स्टेटमेंट दिया, जरा देखिए। रामदास अठावले कहते हैं कि कांग्रेस नेता rahulgandhi का पासपोर्ट रद्द करने की मांग की है कि rahulgandhi का पासपोर्ट रद्द कर देना चाहिए ताकि उन्हें अपनी विदेश यात्राओं के दौरान भारत को बदनाम करने से रोका जा सके। पालघर में दोस्तों एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए रामदास अठावले यह भी कहते हैं कि लोकसभा में विपक्ष के नेता rahulgandhi को आरक्षण विरोधी बयान देना शोभा नहीं देता। rahulgandhi विदेश में बैठ करके यह स्टेटमेंट देते हैं कि भारत देश में जब हमारी सत्ता बनेगी तो हम पूरी तरीके से आरक्षण को खत्म कर देंगे। तो इसीलिए रामदास अठावले ने पुरजोर विरोध किया rahulgandhi का, और rahulgandhi ने यह मन बना लिया है कि जब भी विदेशी धरती पे जाऊंगा तो भारत देश के खिलाफ विषी उगलूंगा। ये बाज नहीं आ रहे हैं। और यहां पे देखिए कि एक शिवसेना विधायक ने rahulgandhi को जीभ काटने को लेकर के बड़ा स्टेटमेंट दे दिया है। और ये स्टेटमेंट इसलिए भी आ रहे हैं क्योंकि चाहे वो रामदास अठावले हों, बोंडे हों, संजय गायकवाड़ हों, ये तमाम लोग, कोई जीभ जलाने की बात कर रहा, कोई जीभ दागने की बात कर रहा, कोई कह रहा कि दादी जैसी तुम्हारी भी हालात कर देंगे। कोई कह रहा है कि नागरिकता इनकी रद्द कर देनी चाहिए, पासपोर्ट जब्त कर लेनी चाहिए। तो ये तमाम चीजें आखिर क्यों हो रही हैं? इसलिए कि पहला तो इन्होंने आरक्षण खत्म करने का स्टेटमेंट दिया, दूसरा ये कि पंजाबियों पे हमला किया, उनके पगड़ी और कारा पे टिप्पणी दे दी कि पंजाबी जो है वो तो खुद डरे हुए हैं भारत में, उन्हें डर लगता है कि मैं पगड़ी पहन करके कैसे जाऊं, करा मुझे पहनने दिया जाएगा या नहीं। ऐसे तमाम स्टेटमेंट rahulgandhi दे रहे हैं। अब इसीलिए शिंदे गुट के शिवसेना नेता है दोस्तों, शिंदे कैंप के विधायक संजय गायकवाड़, उन्होंने स्टेटमेंट दिया और ये हैं संजय गायकवाड़। इन्होंने क्या स्टेटमेंट दिया कि जो भी rahulgandhi की जीभ काट कर लाएगा उसे वो 11 लाख रुपए इनाम देंगे। संजय गायकवाड़ का यह बयान ऐसे समय में आया है दोस्तों जब कुछ दिन पहले ही कांग्रेस सांसद ने अमेरिका में कहा था कि कांग्रेस पार्टी आरक्षण खत्म करने के बारे में सोच रही है। जब सरकार नहीं बनी है तो आप आरक्षण खत्म करने की सोच रहे हैं, जब सरकार बन जाएगी तो फिर आप क्या-क्या सोचेंगे जिसका कोई लिमिट नहीं है। अब rahulgandhi को जीभ काटने को लेकर के जो धमकी मिली और rahulgandhi की नागरिकता रद्द करने की मांग रामदास अठावले ने करी, पासपोर्ट रद्द करने की मांग रामदास अठावले ने करी, और पंजाब के बीजेपी के नेताओं ने जो पूर्व थे उन्होंने भी स्टेटमेंट दे दिया कि rahulgandhi को कि तुम्हारी दादी जैसी भी स्थिति कर दूंगा। तो मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए एक बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न हो गई और मल्लिकार्जुन खड़गे नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिन के दिन जहां पूरे विश्व से नरेंद्र मोदी जी को बधाई मिल रहा था, वहां पे मल्लिकार्जुन खड़गे ने नरेंद्र मोदी जी को चिट्ठी लिखा, हेट स्पीच को लेकर के नरेंद्र मोदी जी को लेटर लिखा और कहा कि आपके नेता rahulgandhi को मारने की धमकी दे रहे हैं, उस पर अंकुश लगाइए। ना जाने कांग्रेस के कितने नेताओं ने बीजेपी को कितने सारे धमकियां दी, उसकी लिस्ट बहुत लंबी है, लेकिन आज तक बीजेपी के नेताओं ने ये लेटर किसी को नहीं लिखा, ये नहीं कहा कि आपके नेता हमें जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। और कभी भी rahulgandhi मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी ये स्टेटमेंट नहीं दिया कि हमारे नेता ने आपके नेता को जान से मारने की धमकी दी है, क्षमा याचिका, कभी नहीं। लेकिन rahulgandhi को लेकर के ऐसे स्टेटमेंट क्यों आ रहे हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, ये सोचने के बजाय ये लेटर लिख रहे हैं। आप rahulgandhi को यह समझा सकते हैं कि क्या विदेश में बैठ के बोल रहे हो तुम तो तीसमार खान बन गए हो, आना तो भारत में है, तो ऐसा स्टेटमेंट किसके कहने पे दिया जा रहा है? मल्लिकार्जुन खड़गे जी को पूछना चाहिए rahulgandhi से और यह पता करना चाहिए कि ऐसे स्टेटमेंट rahulgandhi के लिए क्यों दिए जा रहे हैं। लेकिन ये स्टेटमेंट माफी मांगने के बजाय ये सीधा लेटर लिख रहे हैं कि अंकुश लगाइए, बीजेपी के आपके नेता जो हैं वो धमकी दे रहे हैं rahulgandhi को।
आवाज उठाने पे जब इनके खिलाफ आवाज उठती है मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस पार्टी, rahulgandhi पे, तो ये सीधा कहां जाते हैं देख लीजिए। ये सीधा बीजेपी सांसद अनिल बोंडे के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर देते हैं। अब एफआईआर दर्ज तो करते हैं और अनिल बोंडे ने दोस्तों rahulgandhi के खिलाफ आपत्तिजनक बयान दिया था। वो क्या बयान दिया था वो मैं आपको बताता हूं, लेकिन सवाल ये है कि अनिल बोंडे ने जब rahulgandhi के खिलाफ स्टेटमेंट दे दिया तो आप एफआईआर करेंगे, आप एफआईआर करके किसी के मुंह को बंद कर देंगे? कितने दिन तक मुंह को बंद करेंगे और किस किस लोगों का बंद करेंगे? है परसों रामदास अठावले हैं, कल को कोई और आएगा, कल को कोई और आएगा। कितने लोगों पे आप एफआईआर करेंगे, कितने लोगों का मुंह बंद करेंगे? आप अमेरिका में रोहित शर्मा पत्रकार का मोबाइल जब्त कर लेते हैं, तीन चार दिन सीज कर लेते हैं, उनको आप अपने पास रखते हैं, वीडियो डिलीट करवाते हैं, उनको पीटते हैं, उनके साथ बदतमीजी करते हैं, सिर्फ इसलिए कि सवाल पूछ लिया कि अमेरिका में हिंदू बांग्लादेशी है, क्या उसके फेवर में आप कुछ बोलेंगे? इसके लिए उनके साथ इस तरह का बदतमीजी हुआ। आप कहते हैं मोहब्बत की दुकान खोल करके बैठे हैं, तो इसमें मारपीट बदतमीजी कहां से? जब आपसे आपके खिलाफ कोई सवाल पूछ लेता है तो आप उस पे एफआईआर कर देते हैं, लेकिन आप दिन भर बैठ करके बीजेपी नरेंद्र मोदी जी करते हैं, उनके खिलाफ झूठा एजेंडा चलाते हैं और आपके गोदी पत्रकार दिन रात विष उगलते हैं, तो उस पर तो कोई एफआईआर नहीं करता है। तो समझिए कि कौन लोकतंत्र की हत्या कर रहा है, कौन संविधान बदलना चाह रहा है, यह आप खुद समझ रहे होंगे। अब अनिल बोंडे ने क्या स्टेटमेंट दिया था दोस्तों? कहा था अनिल बोंडे ने कि अगर कोई विदेश में कुछ भी बेतुका बोलता है तो उसकी जीभ काटने की बजाय दाग दी जानी चाहिए। ऐसे लोगों की जीभ दागना तो जरूरी ही है। जीभ को दाग देंगे आग से, गर्म चीज से, तो वो दोबारा नहीं बोलेगा, विष नहीं उगलेगा भारत देश के खिलाफ। अनिल बोंडे का कहने का मतलब यह था दोस्तों। अब जो बड़ी खबर आ रही है कि चार हजार करोड़ रुपए को लेकर के बड़ा मामला सामने आ गया है दोस्तों, दूसरी बड़ी खबर। और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का यह बहुत बड़ा एक्शन है जो मैं आपको दिखा रहा हूं। सूरत में एसईजेड इकाई चार हजार करोड़ रुपए से अधिक के अवैध विदेशी मुद्रा पोषण के लिए इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के रडार पर है दोस्तों कंपनी। और ये सूरत में जो ये मामला हुआ है, ऐसे भी नरेंद्र मोदी जी की सत्ता में ऐसे भ्रष्टाचारियों का कहीं कोई जगह नहीं है। पूरा मामला देखिए दोस्तों, सूरत स्थित एक आभूषण फर्म शरणम ज्वेलर्स लिमिटेड जो कि कंपनी है, उसने 4000 करोड़ से अधिक की अवैध निकासी के लिए ED की जांच के घेरे में है। फर्म पर विशेष आर्थिक क्षेत्र से आयात की आड़ में विदेशी मुद्रा को विदेशों में स्थानांतरित करने और हांगकांग में शेल संस्थाओं का उपयोग करने का आरोप लगा है। तो ये 4000 करोड़ रुपए का पूरा भ्रष्टाचार का मामला है। इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है वो 4000 करोड़ रुपए का हिसाब ले रही है। इसमें 4000 करोड़ रुपए की जब्ती का भी मामला सामने आ सकता है। तो ये एक बहुत बड़ी खबर है इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट की तरफ से। आप क्या सोचते हैं इन तमाम मुद्दों पे अपने विचार व्यक्त कीजिएगा और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। Thanks for watching my video. जय हिंद, सत्यमेव।